बागेश्वर महराज को 42 सिंच की राखी बानेंगी गुना की बहने नमस्कार मैं वनीश कुमार पटेल और आप देखनें दखावरदान्यूज बागेश्वर धाम की पीठा धिश्वर पंडी धिरेन सास्ती के गुना सही देश बिदेश में लाखों अन्यवाई हैं अब गुना से दो बहने सास्ती जी को रक्षा बंडन के पावन पर आकर्षन 42 सिंच की राखी भेजेंगी बागेश्वर धाम महला समिती की दो बहने इस खास एवं आनूठी राखी को पिछले दो महीने से तयार कर रही हैं दोनों बहने रक्षा बंडन के दिन पूरी में को बागेश्वर धाम पंडी धीरत सास्ती को राखी भेट करेंगी लेकनी की कथा वाचर बागेश्वर धाम के पंडी धीरत सास्ती के लाखों की संक्षय में अनुआई और वह बागेश्वर धाम के पाला जी पर अपनी आस्था रखते वे पंडी धीरत सास्ती भी इस दुनिया में विख्षात हो चुके हैं येसे में उनके भक्त कुछ ना कुछ अलग करते हैं अब बात भाई बहन के पावन पर्व का राखी का है तो सहर की तो बहनों ने अकर्षण एमा अनूठी राखी तयार की है जैसा कि आप देखने हैं ये हम बाजेश्वर धाम में हमारे आदर्णीय गुरु भगवान के लिए राखी हम लोग भेट कर रहे हैं और ये पूरी जो राखी है अपना पहले तो सभी को रक्षावंदन की हार्दिक शुपकामना है सभी बहने की और से ये रक्षावंदन की उपलक्ष में ये धीरे सास्त्री जी हमारे भाई गुरु वर उनको ये राखी पहुचाई जा रही है और ये रक्षावंदन पर उनको भेट की जाएगी ये लेजाके हम उनको भेट करेंगे तका कि सबी बहने इसमें समलित हैं और उनको लगे कि हाँ, नहीं हमारी तरफ से भी कोई चीज पहुची है, तो ये हम गुरुवर को रक्षवन्दन पर अपना भेट करेंगे ये अब पूर्ता तयार हो चुकी है ये पहुँचाने के लिए हमें, हम खुद लेके जा रहे हैं, हम पूरी गाड़ी में रखके उसको लेके जाएंगे और ये उन तक पहुचाया जाएगी, कैसे भी करके, वो हमारी चोटी सी भैट कपूल करें यही हमारा वो लक्ष है और हमें उनसे कोई ऐसा कुछ नहीं बस हमारा प्रेम उनके पाथ जाए सभी भेहनों का प्रेम उनके तक पहुँचे यही हमारी सुपकामना है यही हमारी कामना है कि वहाँ तक यह पहुँचे और सभी भेहनों की तरफ से हार्दिक बहुत-बहुत सबी लोगों को रक्चावंदन की हार्दिक शुपकामना है, जैसा कि आप ये देख रहे हैं, ये जो हमने राकी बनाई है, ये हमने आदरणी हमारे गुरुवर धीरिन शास्त्री जी के लिए भेट सरूप देने के लिए बनाई है, और ये राकी भागेश्वर धाम जाएगी और इसको बड़ा आकार हमने 42 इंची का इसको आकार दिया है, और ये आकार इसलिए हम लोगों ने इसे दिया है, कि जो भी बहने बागेश्वर धाम जाने में असमर्थ हैं, किसी कारण वर्ष तक वो अपनी शुपकामनाई गुरुदेब तक नहीं पहुचा पा रही हैं, तो हमने कोशिश किये इस राखी की अंदर उन सभी बहनों की शुपकामनाए हैं, और हमने एक-एक जो रेशम का वर्क इसमें किया है, और एक-एक जो रेशम पत्ती इसमें लगाई है, वो इसी भावना के साथ लगाई है, कि हमारी जो बहने बागेश्वर धाम नहीं नहीं किसी कारणवर्श, उनकी सब की शुपकामना है हमारे गुरु भवान तक पहुचें, कितने इंच की राकी है और कितना समझ लगागा आपको इसमें बनाने क्या क्या करसें, इसमें दिखें सबसे पहले तो पूरा उपियोग किया गया है, वो पूरा कपड़े का उप इसको पूरा भव्य रूप दिया गया है, और इसे बनाने में कम से कम हमें एक महिने का समय लगा, कितनी लोगा सईव रहा इस राकी बनाएं यह राकी हमने पिंकी बहन और हमने और हमारी चोटी सुस्टर डिमपल बहन ने बनाई है, और इन सब का काफी सईव रहा मुझे इसे बनाने में, कोशिश हमारी पूरी है कि सभी भहनों की तरफ से हम इसे गुरुदेब को राकी पर भेट करें, जिससे सभी भहनों की शुपकामनाई गुरुदेब तक पहुंचें, क्योंकि हमारी गुरु भगवान सर्देव सनातर के लिए कारी करते हैं, और हम एक पूटी दिखाई दे रही है, बट यह काफी बढ़ी है और और से पकड़नी के लिए दो जनों को आविशक्ता भी दो जनों की पढ़ रही है, मैं लकी सकसे ना, गुना से, प्रथम भागिश्वर्था महिला समीती